या जैसे दिश्मे के आजादी का अमित काल चल रहा है अवरत महुचा मना रहा है उसका कारिका भी मान सकते हैं और ये तो खुशी सारे छेतर को है कि अच्छा काम की सुरुवाद यहां हुई है कि यहां कॉलेज शुरू हो जाएगा गाउं की बेटियां घर से खाना खाके गाउं के कमजोरत अब जेगे बच्चे घर से काम करके यहां थोड़ी फीश में पढ़ेंगे और किसी भी देश के विकास के लिए सरके अच्छी हों हेल्थ की फेसलिटी हों फिक्षा के लिए स्कूल, कॉलेज, युविश्टी हों इन्फराशक्तर का परवंध हो और बच्चे जो हैं पड़ लेकर के एक सुपारी पूरी दुनिया की एक धरौर बने दुनिया को बागे बढ़ाने का उनके अंदर सामर्थ हो और ये भारत में हो रहा है इस वक्ति और ना ही मैं इपीश्टत्त्तवाने चाहता हूँ कि मेंने कुछ कर दिया यहां जो कुछ हो रहा है तो आपको दिखाई है पता है बिजली का आपको पता लगता है नहराउन पानी आता है तो आपको पता लगता है बेंक पैशा आता है तो आपकी मुबाइल पर पता लगता है, शिक्सा के काम होते हैं तो आपको पता लगता है, गूमते हैं शड़कें आपको दिखाई देते हैं, हर चीजे खुद मता है, उसकी पार्गेटिंग की जुरूत नहीं है, आपको जो हो रहा है आपके सामने है, और ये कोई आपके ओपर मैं कहता हूँ, लोग तांतरी व्यवस्था में कोई भी काम करें, चाहिए मैं करूं काई दूसरा जब परते नहीं दे करें, ये कोई ऐसान नहीं है, इस गती से काम पहले होने चाहिए थे, अगर हम आजादी के तुरंद बाद, शिक्सिया की इंफ्रासेक्टर की तरफ तेजगती से बढ़ जाते, तो ज्यादा अच्छा होता, लेकिन कोई बात नहीं परानी बातों का चर्चा करने का वो नहीं है, मैं तो एक चीज कहता हूँ, कि आज देश के अंदर एक भाव आया हुआ है, कि देश का निर्मान करें, देश को पह पहले आगे लेके चले, और हम जब पिछले कई सालों से यह सोचते कि मेरा ही हो, आपने कोई जन परती दी ती सुना तो उसको आए लग जाती थी, मैं ही करूं अपने बाला, मेरे सदार का या मेरे वोटर का, आप अच्छी तरह देख सकते हैं कि इस भावना से अब जो पा काम करेंगे तो निश्चित तोर पर भार्ट दिश्व की सबसे बड़ी ताकत बढ़ेगा, इसको कोई रोक नहीं सकता, मुझे ऐसा विश्वास है, कॉलेज का आज सिक्षा से समंदित कारिकरम है, हर्याना सरकार में आठ साल में 67 कॉलेज बढ़ाए हैं, और निती बढ़ा कि मैं सार है, कोई किसे ने वोट दिया हो, कोई हमले हो, कोई किसे का हो, विश्च किलमेटर का राका रखो बीस किलमेटर की राक्या में एक कॉलेज हो जाना चीए, यहां मैं जूरूर मुख्यमंदरी का धन्यवाद करता हूँ कि कुछ की कुछ कंडिशन पूरी नहीं हो र अब आपने इसने पताया था बल्वान ने इसमें लोहरू में बिल्डिंग बन रही है 17-18 कोड़ों पेगी आई टी आई इमें भी 12 कोड़ों रही है दोनों तिनों आई टी आई अपने बहल सिवानी लोहरू त्रेड बढ़ाए हैं में बीटे जो बीएस्टी की कॉलिजिज की कलासीज बढ़ाई हैं हमारे प्रिंशिपल साफ कह रहे थे कि वह स्टाफ नहीं है हमने पता है प्रिंशिपल साफ जो चीज पर बहुत आलगा है तो बिल्डिंग भी पढ़ेंगी स्टाफ भी आओगा बच्छे भी आओंगे आप ज़्यदा गवराओ ना मैं बैठ्टा हो सारी सीजां के भर्मत करूंगा क्योंकि हर चीज का जो की है यह जल्दी तो मैंने की है इसाब से तो कहते हैं एकले साल चला लेंगे मैंने कहा कि अभी गाम बिल्डिंग देंड ने तियार है दाखले खोलो मच्चों को दाखला करा और चोड़कता है कि कुछ शुरू में कमिया हो में मारे बालका ने होसकता है कि बिजली कहां बैठन की दो चाहिए एक साल समझ से आजा लेकिन जब कलास शुरू हो जाएंगी तो मारव पर भी तबाब रहना सरकार पर भी दबाब रहगा स्काप भी आएगा बिल्डिंग अब में सबसे पहले जितने भाई आए हैं तरंगा देंगे तरंगा लेके जाओ और इस बार अपने घर के उपर कमशेक भी चार पांच जन्दस तारिक से लेकर पंदरा तारिक तक तरंगा लगा हो और हमें लगाना चाहिए हमारे बच्छे हमारे किसान के बेटे ले तरंगे के लिए 40-40 डिग्री टंपरेचर में देखो क्या हालो रहे हैं तरंगे के लड़ाई के लिए आज हमारे नोजवान बच्छे मैं आपको सच्छी बताता हूं आज मैं थीन-चार बजे तक में इस दिखता रहा है कल मैं गया था जजर है सागर है लावत डेड़ किल जमीदार है उस्का लड़का पहली बार गया थे इस साल का बोक्स्री में लाजी सेमी फाइनल में पहुंच गया मेरा मुझे निकल गी मैं मैं इस गिखूंगा उन्ने बाद में बताया मैं इस रात के दो ज़गे है वारात के दो जगे तक मैं फिर सारे बेच देख देखता पहले करते हैं और आज हमारे बच्चे खास कर खुशी के बात मुझे इस चीज़ की है कि अब जो है बारा खिलारी थे गोल्ड मेडल आये थे बारा मैंसे साथ है अर्जाना के और कुष्टी के मारे ग्यारा बच्चे गए थे सारे एक सो बटा सो कोई गोड लिया कोई शिल्वर लिया को ब्रॉंज लिया एक बच्चा भी खा लिया अपने तीन बच्चे तो भिवानी के हैं बेटी नी तुखन जैसे एक बहुत करेवाल और एक वा लड़की का नाम के है रिजी जिसा जस्मीन तो भाई बदलता हुआ बारत है कभी जनगनमा नहीं बाच्चा करता बहार भी देशा में कभी एक टूर्णामेंट में एक बार रास्ती दुन बच्चाएं अब बार बार तरंगा ले रहता हैं तो मेरी आप से प्रास्ता है और खास बात अपने बच्चों को बताओ कि आजादी ऐसे नहीं है पात्वों लाखों शहीदों ने कुर्बानी दी है और अपने बच्चों को ये भी बताओ आज जो हमारे हाँ सविधान की वज़े से आप रोडा करो मनने गाल का डो धरना दो कुछ भी करो आपको आजाती है दो तिहाई दुनिया आज भी गुलाम है बहुत नहीं सकते में चाईना में ये सारे मौमड़न देश हैं सारे रजवड़े हैं सांस नहीं काड़ सकता कोई हमारे देश में आप पुजे तुक दखो कि कुछ भी कहो आपको कोई से रोकता देंगा आप कहो क्रिटिसाइज करो बुराई करो शरकारों को कंडम करो लेकिन देश के लिए आप ठीक बोलो चरिंगे के लिए ठीक बोलो और जो अच्छा हो रहा है उसके लिए ठीक बोलो मैं तो इस त्री बात के आप से कहने चाहता हूं कोई गुंजान करने की जरूरत नहीं है सब का सरकारों ने थोड़ा बहुत कम जादा किया है यह सोबाग्य है कि आप लुहार हारियाना में पिछे नोगरी निकली थी थानेदार की नबबेल को में सबसे ज़्यादा थानेदार तो सामल के लगए रिकॉर्ड की बाते हैं क्यों लगे कि बैरिट की बावना थी बच्छों ने मेहनत की पहले एक पर्था थी कि राज नेता जो बोट लेते थे लोग आपको शकल नहीं दिखाते थे उस व्यवस्था को बदलने का टाइम आ गया उस व्यवस्था को बदल सकते हो तो आप बदल सकते हो और मैं को भाजबा में लंबा चोड़ा ने मैं तो फब से बातवा आया हूं लेकिन अब मैं नितियों की वज़े से मोधी जी को पसंद कर करता हूं आप देख सकते हैं कि कोई आप मैं से बैठा कि किसी भी पत्वा पहुंच सकता है एक गरीव घर की जो अपड़ी में रहने वाली मुर्वों आज रास्त्ति के पद्पर है किसी ने सोचा नहीं हो गया कि जुद्धिनों का अपने धनकर साथ उप रास्त्ति बन जाएंगे वर्ला तो होता के था कोई चीज बड़ना है तो घर देखा करते यह उसके घरते बढ़ेगा या उसके उसनेता के घरते बढ़ेगा तोब्कि उस्ते बाहर भी घ्रन नहीं देते थे आप एक पाइटी की एक बात तो सही मानोगे मारा में कमी हो कि इस पाइटी में हर आदमी का भुष्य जो है उजवल है कोई भी कुछ भी पद ले सकता है आज जो जो दिचे बेटे हैं या आड़े बेट से हैं और जो अपर बेटे हैं हो सामदा आपके नीचे बेट सकते हैं और ये लोगत अंदर का खुबी है यह है खाशित ही है कि मालिक कोई नहीं है जनता मालिक है और लुवारों में मैं इमानदारी से कहता हूँ आप लोगों ने मुझे भुका दिया और मैं सिर्जुगा के आपकी शेवा करता हूँ और आपको मालिक समझे रहता हूँ मैं आपके नोकर हूँ और कोई आदमी ऐसा नहीं उपर नहीं थिया मैंने जो ये कह दे कि जेपी दलाल करूँ दम पर आपको प्रचोधर कर रहा है हने एक आदमी अपनी वोट का मलिक है हने एक आदमी सीधा आ सकता है और कभी मैंने ये नहीं कहा है कि आपका काम सब करूँगा ये करूँगा जब आप में जो बागे वोटते होगे क्योंकि लोग तंदर के अंदर है आदमी को अपने विचार रखने का है सोचने का हक है पसंद नापसंद है विचारदारा का हक है और इसी लाइन पर हमारी सरकारे चल रही है सारी नितिया मना के काम है कि छेतर के अंदर जो अर्याना के अंदर जो गरीब लोग है किसान के लिए आपको पता है जत्रा काम मैं खुले तोर पर कहता हूं कि देश के अंदर किसी भी परदेश पर कोई भी सरकार अगर किसान इत्रेश निती ज्यादा बड़ा रखी है वारिशे जो मेरे पास लागे तो मैं वो लागू करता हूं किसान के लिए मेरे जुमारी है आप लोहरू का सोबागे है और मैंने आपको पहले कहा दा कि लोहरू को पगड़ी देता है पगड़ी बहुत बड़ी चीज होती है इसको बट्टा नहीं लगने जो पुर्शिया आति रहती जाती रहती है लेकिन आपको वरोशा होना चाहिए कि आपने जो परते निदी चुना है वो हमेशा आपका ध्यान रखता है आपके परते निदी को जो जुम्मारी मिली है पूरे परदेश के किसानों की हर वक्त किसानों के बारे में सोचता है और ही भी कुछ भी किसी किसान को दुखी मेरी सरकार में है तो मेरी जिम्मेंदारी है कि मैं उसके दुख को दूर करूँ इसी भावना से मैं काम करता हूँ आप ए लंबा तोड़ा एक काम जिनाने की जूरूत नहीं है मिल जूल करके अपने इलाखे को आगे बढ़ाएंगे अपने परदेश को आगे बढ़ाएंगे अपने देश को आगे बढ़ाएंगे मेरी आपसे एक पराता है कि लोहरु वलका इस बार 13, 14, 15, 3, 4 दिन तक तरंगे से डख्या होना चाहिए और जो भाईयों जो भूआओ जाया है उसमें से 100-100 रुपे, 200-200 रुपे तरंगे बगर्च कर दियो यह पराता है कदे कंजोशी कर जाओ कि वे कहां से लाओ हम ने दागे अपने आप फ्रीद के लाओ कर दिलाओ गे मैं चेक करूँगा किसके घर पर तरंगा है नहीं है यह लगाना ही चाहिए और तरंगे के संबद में इसे क्या होता है कि दुनिया में ताकत क्या है कि जो एक भावना एक तामेबल है रास्तिय मुद्दों पर दुनिया के लिए हमें एक होना चाहिए और दुनिया को एक होके दिखाने का हमारे पास कोई सादन है तो हमारे पास जो यह तिरंगा है काम चांद करना के और गाहों के जो मांग पतरियाद से दिये हैं जो जो संबब हो गए वह कराता रहूंगा आम तोर पर कभी गोज़रा नहीं करता मैं एक पराता है जुरू करता हूं अगे लिए इतवार को खरकड़ी बाउन वालीगा जो एक सुच्छ है कड़का समसे किसान को समझाएंगे इसी तरह हमारे सो एकड़ सतरे सी एकड़ में गौकलपरा में सुरू हो रहा है एक बागवानी का इसराहिल की विदी से हमारे घगडाओं में हो रहा है किसानों का चेतर है तो पहले किसानों की तरह देना चलिए और मैं यह देखता हूं कि हमारा चेत कर दूँगा कि हरे का आजमीं लखोर बेकर कि आम नहीं करेगा बागवानी के दवारा और दूसरी एक प्राथना हो रहा है मेरी समसे कि वह एक गादो भी गए एक खिला मिना थाज की बिना जहर की खेती शुरू कर दो अपने अपने लिए कर दो इससे को बहुत गाता नहीं ह और उसके लिए मैंने निती बना दिए कि प्राकरती खेती करेंगा उसको टेनिंग दिल्वाओंगा पेरे किसी बातिया थिकारी आड़े लोहरों में टैंप लगवा दूगा दूगा जो इसको 8-10 ग्राम कोई है जीवाबरत गमना गनावरत गोबर के खाथ से देशी के तो यह पॉर्टल में चड़वादियो मेरी फकल मेरा दोराब है जो जो बाही चड़वादेगा कि में दो किल्ला डीड किल्ला खेती करूंगा उसको ट्रेनिंग दिल्वागे और एक गाये अपने कान में लगवागे अपने रखवदेशी गाये पच्ची पच्ची जार प है फर्टिलाइजर में कुछ लाजाता है उस चे बचया है तो फिर वो केंसर को होगा प्यमारी होगे अस्ताल वाला जे जाते है किसान को आज सबसे बड़ी मार इन दोज़गे से पढ़ रहे है तो देरे देरे पदलाव करके देखो हो सकता है अपको सुझ महाज है मैं दोकरी की महाज़ाय सुझ मेरे इन सौसलमेडिया के चल भवा है कोई कान छोटा नहीं है ना मकली पालग का छोटा राबग की उख्गाय का स्वनागी सेंसरिठी है सो में भ्याज़ सुट जी मैं आप के पहले प्रोग्राम करके आए था इससाली चला मैं करकारा बेड़ लोग कोई बढ़ाई कोनी कई जाटा अचलना जे पले अस्ता कोनी होगा फिर हो एक खड़ा होगा उसमों जब आप लड़का बलाजी महारा ब्यमारी आई थी मेरा साथ लागर बेर लाटा हो गया ता मैंने पचास बेड़ पाली तो दो साल में पंस होगी पिछतर लाग के ब दूसरा मैं अवाईड़ा का बड़ा इसार का अवाईड़ा को डॉलफ करवा रहे हार तस जार करोड़ उपेशे उसके क्या होगा वहाँ एरो डिफेंस की फेक्ट्री आएंगी अवाईजाज भी वहाँ उतरह करेंगे और हमने पॉलिशी बढ़वा दी मैंने थोड़ा का मैं लुहारों की तरफ जादा देख लेता हूं कि पचास किलमेटर में जो फेक्ट्री लगा होगा उसको रिष्टी खर्चा भी ने लगागा उसको बिजली में चूड़तेंगे उसको जी एश्टी का पैसा बुल्टा दे देंगे यही चीजों से क्या होगा कि अगले एक शीजना आई थे पहले कि माचल में चोड़ते हे तो फेक्टरी लिगांगे लगी उदर दो फेक्टरे लगाई तु यह ने कर सिर्द कोणा हैं तो एक दिन में होने वाले काम धे हम तो रास्ता डाल सकते हैं नितिय बटा सकते हैं और इस तरह से अपना इलाका अब जिक मेरा कोशिश है कि लुहारू एक ऐसा चेत्र वने हार्याना में चर्चा का विसे हो जाए कि हर चेत्र के अंदर लुहारू पहले नंबर पे है उसी दिसा में काम करें और मैं अकेला निकरूंगा हम सब बिलके करें और एक बार सब भाईयों से पराता है कि आ जंडे लेके एक सब्सक्राइब कर लिया कि तरिंगा लगाएं और फटू फटू तरवागे शेर विसके बाद जो है वो जंडे अपने कर ले जांगे उस्टों में लगाना है दूसरा एक और है कि तरिंगे जंडे की बेजती कभी नहीं होनी चीए कोई निच्चे गिर जाए कूडी किर जा यह से तरिंगे को समाल कि